Hello everyone, this is Soumya and you are watching Made Is Here आज आप लोगे साथ शेर करने वाले हुए बहुत ही ईजी और बहुत सिंपल सा पैकिंग आइडिया इसको आप घर में एविलेबल सामान से बहुत आसानी से बना सकते हैं इसके लिए जो साडी हम यूज करने वाले हैं वो हम लेंगे इसके लिए थोड़ी से सिल्क पैटर्न की साडी जो की अच्छे स्ट्राइब के वाइबरेंट बॉर्डर के साथ आती है यहां पर देखें जो मैंने साडी का सेलेक्शन किया है वो कुछ इस तरी के से है यानि उसका जो बॉर्डर है वो खिला हुआ होना चाहिए और साथ ही इस बॉर्डर पे बहुत जादा वर्क नहीं होना चाहिए आप देख सकते हैं जो मैंने चॉइस किया है वो थोड़ा सिल्ट टच की साडी है आप इस साडी के साथ इस बैकिंग आइडिया को ट्राइ कीजिए बहुत ही जादा खिल के आती है तो सबसे पहले मैं यहां पर साडी को हाफ फोल्ड कर रही हूँ देखें साडी की एक एंड से इस तरीके से इसकी जो लंबाई होती है साडी की हमें वो कम नहीं करनी हमें इसकी चौड़ाई को कम करना है तो देखें मैंने जो चौड़ाई है इसको इस तरीके से हाफ फोल्ड करते हुए पूरी साडी को इस तरीके से फोल्ड कर लेना है इस तरीके से करने के बाद हम इस पर एक फोल्ड और लगाएंगे और फिर से इस साड़ी को दुबारा से एक बार और फोल्ड करेंगे यानि देखें मैंने साड़ी की जो चोड़ाई है उसको काफी पतला कर दिया जैसे कि हम दुबट्टे को करते हैं तो इस तरीके से हमने पूरी साड़ी को फोल्ड कर लेना है और यहां पर जो आप बैक्ग्राउन में थाली रखी देख रहे हैं हमें इसी में इस साड़ी को डेकोरेट करेंगे तो आपके पास कोई भी बड़ा थालो आप उसका यूज़ कर सकते हैं यहां पर इस साड़ी का जो ब्लाउज है वो अलग नहीं है क्योंकि यह नई साड़ी है तो आप इस पोर्शन को अंदर की तरफ फोल्ड कर सकते हैं जैसे कि मैं करके दिखाऊंगे आपको तो यह देखिए यह अंदर की तरफ मैं से फोल्ड कर दूँगे क्योंकि यह उपर से देखने में अच्छा नहीं लगेगा तो इसलिए मैं इसको इस तरीके से फोल्ड कर दे रही हूँ और फोल्ड करने के बाद हम इसको इस तरीके से थाली में रखना शुरू करेंगे तो इस तरीके से आपको प्लेट करते जाना है एक योग पर एक और अगर आपको डिफिकल्टी होती है आपको लग रहा है कि साड़ी आपसे नहीं प्रेस डाउन हो रही है तो आप यहाँ पर छोड़ी छोटी वाली अल्पिन्स का यूज़ कर सकते हैं और उससे इस साड़ी को सेक्योर कर सकते हैं जब आपकी पूरे डिजाइन बन जाए तो आप उसमें पिन की मातरा कम कर दीजे या फिर आप बिल्कुल से भी निकाल सकते हैं यह डिपेंड करता है कि आप कि स्ट्रेक्चर का कपड़ा यूज़ कर रहे हैं क्योंकि कई सारे सिल्क ऐसे होते हैं थोड़े फ्लाफी होते हैं कुछ सिल्के मटरिल ऐसे होते हैं जिनको एक बार प्रेस करने के पाद वो एस इस बने रहते हैं तो यह depend करता है कि आपके structure की साड़ी यूज़ करें यानि उसका कपड़ा कैसा है उस पर यह depend करेगा तो यहाँ पर जो मैंने साड़ी लिए वो easily बिना पिन की help से हो रही है तो इसलिए मैं आपको बिना पिन की help से करके दिखा रही हूँ अगर आपको packing बहुत जादा time के लिए रखनी है या फिर suppose आपके घर में function है वो एक अफते बाद है तो आप यहाँ पर पिन ज़रूर लगाईए और end of the day आप इसको निकाल सकते हैं आप इसको निकाल करके रख सकते हैं क्योंकि हो सकता है दो रखने में समान कभी आपकी packing बिगड सकती है तो आप पहले पिन लगा लीजे उसके बाद प्रेजन करते समय आप उसको निकाल दीजे तो इस तरीके से आप पूरी plates को बनाते जाए और पूरे थाल को हम इस तरीक इस तरीके से जब आप पल्लू की साइड आएंगे तो पल्लू की साइड पी एक्स्ट्रा पार्ट है उसको इस तरीके से फोल्ड कर दीजे और दोनों इन को जोईन करते हुए इसका एक फ्लॉवर का शेप तयार कर लेंगे तोड़ा सा अंदर की तरफ प्रेस कर दें ताकि कि जो प्लेट्स है वो अच्छे से सेट हो जाएं और वो प्लेट के बाहर नहीं जाने चाहिए तो अगर आपकी प्लेट थोड़ी चोटे साइज की है जितनी बड़ी मेरे पास है नहीं है तो आप इसकी जो फोल्ड है यानि जो साडी को में दो बार फोल्ड किया था आप तीन बार कर सकते हैं उसके बाद देखे मैं आप पर एंड पर इस तरीके से फिन लगा दूगी और ये साडी पैकिंग बिल्कुल तयार है इसके उपर आप कोई भी फ्लावर लगा सकते हैं इस तरीके से या फिर चाहिए तो इसको उपर से रिबन से पूरा बान भी सकते है और उपर से चाहिए तो further transparent sheet लगा के इसको पूरा अच्छे से wrap कर सकते हैं तो मैंने आप पर इसको इस तरी के से रखा हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद थैंक्स वर वाचिंग